हालेलुया। एक वचन मैं आपके लिए पढ़ूंगा, ईसाया का ग्रंथ अध्याय पैंसठ वचन चौबीस। इसमें लिखा है, उनके दुहाई देने से पहले ही मैं उन्हें उत्तर दूंगा, उनकी प्रार्थना पूरी होने से पहले ही मैं उसे स्वीकार करूंगा। सब बोलो आमीन। हालेलुया। आमीन और हालेलुया। जब हम वचन या कोई भी हमारे लिए अच्छे शब्द या आशीष के शब्द बोले तो हमें आमीन बोलकर उस सुंदर आशीष को, उस सुंदर बात को, उस सुंदर वचन को ग्रहण करना है। हालेलुया। तो जब भी आपको कोई आशीष दे, कोई सुंदर शब्द बोले, आशीष के शब्द बोले, तो आमीन बोलकर उस शब्द को, उस आशीष को अपने जीवन में रिसीव करना है आमीन बोलकर। आमीन का मतलब होता है जैसे आपने कहा वैसा ही हो जाए। आमीन। हालेलुया। अब जैसे मैंने आप, आप, आपको कहा आप सब आशीषित हो, तो आप लोग क्या बोलोगे? तो आप सब क्या हो गए? आशीषित। हालेलुया। ऑलरेडी आशीषित है, जितनी आशीषें मिले वो हमको रिसीव करते रहना चाहिए। इस वचन में लिखा हुआ है, उनकी दुहाई देने से पहले ही मैं उन्हें उत्तर दूंगा, उनकी प्रार्थना पूरी होने से पहले ही मैं उसे स्वीकार करूंगा। ये वचन मेरे जीवन में कैसे पूरा हो गया, कैसे एकमात्र ईश्वर जिसने स्वर्ग और पृथ्वी को बनाया है, जिसने सारी मनुष्य जाति को बनाया है, कैसे उसकी ये महान जिंदा वचन मेरे जीवन में, मेरे परिवार के जीवन में पूरा हुआ, उसकी गवाही देने के लिए मैं आज आपके सामने खड़ा हूं। आमीन। आज ये जो मेरे जीवन का साक्ष्य है, मैं इसके द्वारा आप लोगों को बताना चाहता हूं कि कैसे प्रभु यीशु मसीह अपने हाथों की रचना, अपनी प्रिय रचना मनुष्य को बचाने के लिए, उसकी रक्षा करने के लिए, उसको नरक की आग से बचाने के लिए, पृथ्वी पर बुरी परिस्थितियों से बचाने के लिए किस हद तक जा सकता है, किस हद तक जाकर उसने मुझे और मेरे परिवार को बचाया। आज उन सब का साक्ष्य देने के लिए प्रभु यीशु मसीह के नाम की महिमा जो उसने मेरे जीवन में की है वो बताने के लिए मैं आया हूँ। हालेलुया। मेरा नाम Susheel Colvin है, होम पेरिस बिलासपुर यूपी है, लेकिन दिल्ली में सेटल्ड है। मेरे पापा बीएसएफ में थे और उनके साथ साथ जब मैं छोटा था तो जब वो भर्ती हो गए तो उनके साथ साथ हम जहाँ जहाँ पे उनकी पोस्टिंग हुई उस उस जगहों पे हम जाते रहे। एक वक्त आया जब पापा की पोस्टिंग दिल्ली में हो गई, एनएसजी ब्लैक कैट कमांडो, और वहाँ पर मैंने एक स्पोर्ट्स को ज्वाइन किया, कराटे को। कराटे को ज्वाइन किया और प्रभु के अनुग्रह से बढ़ता गया। एक वक्त ऐसा आया जब प्रभु ने मेरे को बहुत ऊंचाइयों पर लेकर चला गया। कई बार मैंने दिल्ली स्टेट को नेशनल में रिप्रेजेंट किया और भारत को बहुत बड़ी बड़ी जगहों पर रिप्रेजेंट किया, मतलब कि पेश किया है, भारत की तरफ से मैं खेला हूँ। जैसे वर्ल्ड चैम्पियनशिप ओलंपिक से एक एक स्टेप ही नीचे होती है, जो बहुत बड़ा एक प्रतियोगिता है जो हर खिलाड़ी का सपना होता है वहाँ पे पहुँचने का। तो वर्ल्ड चैम्पियनशिप में खेल के आया यूरोप में, और एशियन चैम्पियनशिप में खेल के आया चाइना में, और कॉमनवेल्थ चैम्पियनशिप मैंने खेली डरबन यानी साउथ अफ्रीका में। हालेलुया। इन सारी जगहों पे प्रभु यीशु मसीह मुझको लेकर गया। कैसे उसने मुझे यहाँ पहुँचाया और कैसे मैं उससे अलग हुआ और कैसे प्रभु यीशु मसीह ने मुझे मेरी बुरी परिस्थितियों को और मेरे परिवार को इन सब संकटों से बचाया, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। किस तरह से प्रभु ने प्रमाण दिया, किस तरह से प्रभु ने साबित किया कि मैं ही तेरा वो परमेश्वर हूँ जिसने तुझे बनाया और रचा है। मैं जिसकी तू आराधना करता है तुझे बचाने का सामर्थ्य और शक्ति रखता हूँ। मैं ही एकमात्र जिंदा खुदा हूँ। हालेलुया। आज जो मैं आपके सामने बता रहा हूँ ये मेरे जीवन की बहुत बड़ी बात है। भारत गौरव पुरस्कार प्रभु यीशु मसीह ने मुझको इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से दिलवाया। तो मैंने कराटे स्पोर्ट्स ज्वाइन कर लिया। जब करा तो अच्छी उपलब्धियों में गया। एक वक्त आया जब मेरे मैं मेरे फ्रेंड्स भी थे, उसी एनएसजी के अंदर ही रहते थे, तो उन दोस्तों के साथ मैं मिला ए, और उसके घर गया मैं। तो उसने वो ना शुरू से ही शराब पीता था। तो उसने क्या किया, एक इतना बड़ा पैग बनाया और मुझे कहा उसने कि ये पैग, इतना बड़ा पैग तो पी ले, जहाँ तू एक घंटा ट्रेनिंग करता है तो गोल्ड मेडल जीतता है, फर्स्ट आता है, सोच इसको पीने के बाद तू दो घंटे चार घंटे ट्रेनिंग कर पाएगा, एक किलोमीटर दौड़ता है, इसको पी ले तो चार चार किलोमीटर तक दौड़ पाएगा। ये बात उसने मेरे को बोली और उसकी बातों में आकर मैंने वो जो पैक था शौकिया तौर पर पी लिया, मज़े मज़े में मैंने उसको पी लिया। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, शैतान को कभी मौका नहीं देना चाहिए। इफिसियों चार सत्ताईस में लिखा हुआ है, इफिसियों का ग्रंथ अध्याय चार वचन सत्ताईस में लिखा हुआ है, शैतान को कभी मौका नहीं देना चाहिए। शैतान हमें एक हाथ से मीठा दिखाएगा, मीठा एक बहुत ही मीठा दिखाएगा, कहेगा तू ये चीज़ कर ले और तेरा ये इसको तेरे को मज़े आ जाएंगे, तेरे को ये बहुत अच्छी खुशी मिल जाएगी, तेरे को आनंद मिल जाएगा। लेकिन उस चीज़ की जो नींव होगी वो पाप के ऊपर होगी। जब वो मीठा दिखाएगा लेकिन उसके पीछे का वो बहुत बड़ा जहर जो उसने रखा हुआ है हमारे लिए, वो हमें नहीं बताएगा। हालेलुया।
इसलिए वचन में लिखा हुआ है शैतान को कभी मौका नहीं देना चाहिए। वो मौका क्या हो सकता है? हमारा झूठ बोलना हो सकता है, शराब पीना हो सकता है, बीड़ी पीना, सिगरेट पीना, गुटखा खाना, एक दूसरे के साथ झगड़ा करना, माता पिता का अनादर करना, वाइफ वाइफ का, हस्बैंड का, एक दूसरे का अनादर करना, एक दूसरे के साथ मेल मिलाप नहीं रखना, क्रिश्चियन होते हुए भी एक दूसरे के साथ बातचीत नहीं रखना, दुनिया के रीति रिवाजों में आकर, दुनिया की बातों में आकर, अपनी इन सब चीज़ों में आकर एक दूसरे के साथ मेल मिलाप नहीं रखना, ये सब बातें शैतान को मौका देने वाली हैं जो हमें स्वर्ग राज्य में प्रवेश करने से रोकेंगी। हालेलुया। तो वो मौका मैंने इसको दिया और शौकिया तौर पे मैंने वो शराब का पैक पिया। जैसा उसने बोला था वैसा ही हुआ। एक घंटा ट्रेनिंग करता था, अब दो दो तीन तीन घंटा ट्रेनिंग करने लग गया। एक किलोमीटर दौड़ता था, दो दो चार चार किलोमीटर तक दौड़ने लग गया। लेकिन रिजल्ट क्या हुआ? जब ये सब कुछ नहीं करता था और प्रभु यीशु मसीह के अनुग्रह में ईमानदारी के साथ चलता था, तब एक घंटा ट्रेनिंग करके भी अच्छा रिजल्ट आता था और जीतता था। लेकिन जब मैंने ये शराब पी, शैतान को मौका दिया, वचन को तोड़ा, उसके प्रभु यीशु मसीह के अनुग्रह से अलग हुआ, तब वो दो दो चार चार घंटे ट्रेनिंग करना भी मेरा बेकार हो गया, व्यर्थ हो गया। मैंने तब एक बात सुनी थी कि जिनके चरित्र गंदे होते हैं, जो चरित्र गंदे के साथ चलते हैं, उनकी सारी मेहनत जो होती है वो व्यर्थ हो जाती है। चरित्र गंदा कुछ भी हो सकता है, शराब पीना और व्यभिचार करना, वासनाओं में पड़ना, हर वो काम जो प्रभु यीशु मसीह ने मना किए, चोरी करना, लोगों को लोगों के साथ लड़ना झगड़ना, हर वो काम, वो सब गंदे चरित्र में आता है। जिसका चरित्र गंदा होगा वो अपने वो उसकी सारी मेहनत विफल हो जाएगी, वो खराब हो जाएगी। और उसी शैतान की उसी बातों में आकर मैंने वो शराब का पैक पिया और जाके मैं कहते मेहनत करने लग गया। एक घंटा ट्रेनिंग की जगह दो दो चार चार घंटे, लेकिन रिजल्ट क्या आया? जीरो हो गया। पहले मैं फर्स्ट आता था, फिर सेकंड आना हुआ, फिर थर्ड हुआ, और एक वक्त आया जब मैं जीरो हो गया। और फिर मैं निराशा में आने लग गया। निराशा में आकर शौकिया तौर पर किया हुआ नशा मेरी आदत बन गया। अब सुबह दोपहर शाम दोस्तों के साथ पड़े रहना और शराब पीना, घर में आना, लेट आना, लड़ाई झगड़ा करना, माता पिता का अनादर करना, भाई बहनों को मारना, खाना फेंकना और घर में भी शराब लेकर आना और घर में आकर शराब को पीना, और यही सब मेरी आदत थी। मेरी माँ रोती थी और कहती थी ये सब मत कर, हमारे परिवार में कोई भी ऐसा नहीं है जो शराब पीता हो, जो नशा करता हो, जो ऐसे, हमारे पूरे खानदान में कोई ऐसा नहीं है। मम्मी ने कहा कि तेरे पापा फौज में है, उसने आज तक कभी शराब नहीं पी, फिर ये ये तेरे को गंदी आदत कैसे लग गई? लेकिन वो ये जानती नहीं थी कि एक शौकिया तौर पर शैतान को मौका दिया हुआ वो असर मेरे पे कर गया और मैं उसका आदी हो गया। अब मैं टूर्नामेंट्स में जाना बंद किया। तीन तीन दिन के कई कई लाखों रुपए मैं कमाता था। गोल्डन बैच मेरे को मिला था, वो मुझसे ले लिया गया क्योंकि मैं अपनी फेडरेशन में उन कामों के लिए नहीं जा जा पाता था जिन कामों के लिए मुझे बुलाते थे, क्योंकि मैं शराब पीकर अपने दोस्तों के साथ पड़ा रहता था। ट्रेनिंग करना धीरे धीरे कम हो गया। नेशनल स्टेट में हारना शुरू किया, नेशनल में हारना शुरू किया, इंटरनेशनल लेवल बंद हो गए। जो फेस वैल्यू मेरी थी वो सब किसी वो सब चीज़ों में मैं ज़ीरो हो गया।
जब ये सारे डिप्रेशन मेरे जीवन में आए तो एक दिन शराब पीकर ही मैं नशा करके ही खेलने के लिए गया। एक सिलेक्शन था जो मेरे को नेशनल में जाके सेलेक्ट होना था, तो दिल्ली स्टेट में मेरे को पार्टिसिपेट करना था। अपनी कैटेगरी में मैं जाके खेला और जैसे ही मैंने खेला दो तीन फाइट्स मैंने जीती और तीसरी फाइट में आकर जब मैं उनको किक करी तो मेरे को एक बहुत खतरनाक चोट लग गई। वो लड़का अपने डिफेंस में पीछे हो गया और जब मैंने किक करी तो मेरे को एक चोट लगी क्योंकि मेरा पैर पूरा मुड़ गया था। मैं आपको बताता हूँ, वो चोट मेरे को यहाँ से ले यहाँ से शुरू होती है और यहाँ ख़त्म होती है। इतनी मोटी नसों का गुच्छा होता है, बहुत सारी नसें होती है उसके अंदर, उसका गुच्छा होता है, वो उसको adductor longus thickness thickness vein कहते हैं। तो वो पूरी की पूरी जो नसों का गुच्छा था वो पूरा खिंच गया और कुछ टूट गई और कुछ खिंचकर और लहू लुहान हो गया। जब मैंने देखा तो वो अंदर से पूरा लहू लहू, पूरा सूजन हो गई थी, बाहर कुछ नहीं था लेकिन अंदर बहुत सूजन थी और मुझसे चला नहीं जा रहा था और मैं वहीं उसी वक्त बैठ गया। जब मैं उठा तो मैं जब वॉशरूम में जाके मैंने चेक किया तो पहले वो जगह पहले ला, पहले सूजी, फिर लाल हुई, फिर नीली हो गई और उसके बाद वो काली पड़ गई। ये पूरा हिस्सा, और ना मैं चल सकता था ना मैं ऐसे जैसे ये बच्चा बैठा है ऐसे मैं बैठ नहीं सकता था। और अगर मेरे को कभी चलना भी होता था तो सिर्फ ऐसे करके मैं चलता था, ऐसे करके मुझे चलना पड़ता था। और चलते अगर मैं सोऊंगा तो यहाँ पर मफरल बांध के या मम्मी की चुन्नी बांध कर मैं सोता था, ताकि मेरा पैर अगर थोड़ा भी ऐसे भी होता था तो ऐसे दर्द होता था जैसे किसी ने छः इंच का चाकू लेकर मेरे यहाँ पे मार दिया हो। इतना खतरनाक दर्द और इतनी खतरनाक वो चोट थी। ऐसा मेरे जीवन के साथ हुआ। और फिर जब जब ये सब कुछ मेरे साथ हुआ तो मैं डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर ने कहा कि ऐसी ऐसी चोट मैंने किसी खिलाड़ी में कभी नहीं देखी, ऐसा ऐसा ऐसी चोट हमने नहीं देखी। तो उसने कहा आपको दो साल तक रेस्ट करना होगा और उसके बाद हम आपका ऑपरेशन करेंगे, लेकिन एक बात याद रखना सुशील कि कभी भी आप इस स्पोर्ट्स को कभी नहीं खेल पाओगे। ये उसके ये दो शब्दों ने मेरे जीवन की सबसे एक जरूरी और अहम हिस्सा मेरे जीवन से चुरा लिया था, छीन लिया था कि तू कभी इस खेल को कभी नहीं खेल पाएगा। उस खेल के कारण मेरा नाम था, उस खेल के कारण मेरे पास नौकरी थी, उस खेल के कारण मेरी उपलब्धियां थी, उस खेल के कारण मेरा मेरा बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा फेस वैल्यू थी। वो सब कुछ मेरे जीवन से ख़त्म हो गया और मैं निराश होकर उस दिन हॉस्पिटल, अकेला हॉस्पिटल गया, क्योंकि माता पिता और पापा तो कोलकाता में पोस्टिंग थी उनकी और मम्मी घर पे थी, भाई बहन मेरी रिस्पेक्ट नहीं करते थे क्योंकि शराब पीकर मैं गाली गलौज और उनको मारता और पीटता था। घर में जैसे ही जाता था तो कलेश करता था। ऐसे हालात मेरे जीवन में हो गए थे। कैसे हुए? शैतान को सिर्फ एक मौका देकर, सिर्फ एक मौका देकर शराब का एक पैग मारा था मैंने, सिर्फ शौकिया तौर पर, और उसने मेरे जीवन में वो बर्बाद कर। शैतान को हमारी सौ कमजोरी नहीं चाहिए, शैतान को हमारी एक कमजोरी काफी है हमें बर्बाद करने के लिए। वो एक कमजोरी कुछ भी हो सकती है, जैसे मैंने बताया, चुगली करना हो सकता है, मेल मिलाप नहीं करना हो सकता है, वो अनादर करना हो सकता है अपने माता पिता का, अपनी वाइफ के साथ, अपने पति के साथ चीटिंग करना हो सकता है, हर वो गंदी बात जो प्रभु यीशु मसीह ने मना की।
वो सारी चीज़ें हो सकती हैं। और वही मेरे जीवन में हुआ और मैं बिस्तर पर आ गया और एक दिन लेटा हुआ था और मैं सोच रहा था अब मैं क्या करूं। और जब मैं वहाँ पे लेटा लेट गया, बिस्तर पर आ गया, ना चल सकता था ना कुछ नहीं कर सकता। दोस्तों को फ़ोन करना शुरू किया, उन्हीं दोस्तों के ऊपर जिसके जिनके ऊपर मैं एक एक लाख रुपए उड़ाता था। हज़ार एक एक लाख रुपए मेरे को मिलना, तीन दिन का टूर्नामेंट होता था, साठ साठ सत्तर सत्तर हज़ार रुपये मैंने क्लब पार्टियों में उनके साथ दारू पीकर उड़ा देना। उन दोस्तों को अब मैंने फ़ोन करना शुरू किया तो किसी ने फ़ोन उठाने बंद कर दिए। कर्जों में आ गया और सब लोग मुझसे अलग हो गए। घर में कोई मान सम्मान इज्जत नहीं था। लेटा हुआ था और एक दिन लेटा हुआ यही सोच रहा था कि मेरे मम्मी और मेरे भाई ने ऐसी, जैसे आप लोग बैठे ऐसी कन्वेंशन में ऐसी कन्वेंशन में जाना था और ऐसी प्रार्थना सभा में जाना था, और मैं सोच रहा था मेरे मम्मी और मेरा भाई जाएंगे और मैं अगले दिन सुसाइड कर लूँगा। और मैं लेटा हुआ बस यही सोच रहा था या तो मैं अपनी आत्मा को कहीं बेच दूँ या फिर मैं ऐसे ऐसे गंदे गंदे विचारों के साथ बैठा हुआ था। और मैं सोच रहा था कि मैं रस्सी लूँगा और ये जाएंगे और मैं पीछे से आत्महत्या कर लूँगा। अब मेरे जीने जीने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि सब कुछ मैं ख़त्म हो चुका था। एक चीज़ मेरे पास थी, वो थी मेरी सेहत, वो भी ख़त्म हो चुकी थी। अब मैं शून्य था और यही सोचकर बैठा होता कि अचानक मेरी मम्मी और ये एक दो दिन के बाद जाना, अचानक मेरी मम्मी और मेरा भाई एक कमरे से बाहर निकले, जो प्रार्थना का हमारा घर था, हमारा रूम था, वहाँ से बाहर निकले और आकर मेरी मम्मी मेरे पास में आकर बैठ के बोली कि हम भी तुझे अपने साथ उस प्रार्थना सभा में लेकर जाना चाहते थे, लेके जाना चाहते हैं। वो डरती थी, वो मेरे भाई बहन डरते थे मुझसे, इसलिए वो मुझसे कोई बात नहीं करते थे। उसने डर डर के ये बात बोली कि पता नहीं ये कौन सा झगड़ा करेगा, अभी हमको मारना शुरू करेगा और क्लेश करेगा घर के अंदर। और ये बात वो डर डर के उसने मेरे को बोली और मैं लेटा हुआ था। जो उसने सोचा वही हुआ। मैंने गुस्सा किया, मैंने कहा एक बात बताओ मम्मी, मैंने अपने जीवन से सब कुछ गवा दिया है, अपना नाम, शोहरत, पैसा और अपनी सारी की सारी कमाई, सब कुछ, सारे दोस्त मुझे छोड़ कर चले गए। एक चीज़ मेरे पास थी, सेहत। अब आप ये बताओ कि वहां पर जाकर मुझे क्या मिल जाएगा? क्या ये सारी चीजें मुझे, क्या तेरा परमेश्वर जिसकी हम आराधना करते हैं, क्या वो सब कुछ मुझे दे देगा? मम्मी रोने लग गई। मम्मी को, मम्मी ने शुरू से लेकर, मम्मी कहती उसने अपनी जवानी के दिनों से प्रार्थना करना शुरू किया था। हम बाई बर्थ रोमन कैथोलिक परिवार में पैदा हुए परिवार है, मेरे दादा के टाइम से। और मम्मी कहती वो जवानी के दिनों में अपने ईश्वर को याद करती थी, प्रार्थना करती थी। वो कहती मैं फास्टिंग करके, उपवास करके एक एक दिन में नौ नौ रोजियां पढ़ने वाली वो औरत थी। और उसने शुरुआत से लेकर अभी तक सिर्फ चमत्कारों को देखा था, असंभव को संभव होते हुए देखा है। तो वो वहां पे मेरे बगल में बैठी हुई और रोने लग गई जब उसने मेरे इन शब्दों को सुना। और रोते हुए उसने एक बात कही, कहा मेरे बेटे मेरी बात सुन, अगर ये सब चीजें तुझे मिले ना मिले मैं नहीं जानती, लेकिन अगर इन सब चीजों को तुझे कोई दे सकता है तो वो एकमात्र परमेश्वर जिसने तेरी और हमारी रचना की है, और उसका नाम है प्रभु यीशु मसीह नासरी। हालेलुया।
वही परमेश्वर ये सब कुछ तुझे लौटा सकता है, क्योंकि वचन लूकास 18:27 में लिखा हुआ है कि जो बातें मनुष्य के लिए असंभव है वह ईश्वर के लिए संभव है। उनकी बातों को सुनकर, उनकी आंसुओं को देखकर मैंने सोचा कि ठीक है, मैं इनके साथ जाता हूँ और जाऊंगा मैं, और आकर 2-3 दिन के बाद फिर सुसाइड करूंगा, मरना तो है, 2-3 दिन के बाद मरूंगा। तो मैंने उनको कहा ठीक है, आपको पता है मैं चल नहीं सकता ठीक से, मेरे बहुत सारी चोट है, तो आप अच्छे से रिजर्वेशन करो और मेरे को ले जाने का इंतज़ाम करो। वो लोग खुश हो गए और उन्होंने फटाफट मेरी रिजर्वेशन वगैरह सब कुछ की दिल्ली से पंजाब आने की। अब मैं आपको बताता हूँ कि प्रभु यीशु मसीह ने कैसे प्लानिंग की। देखो, मेरे दिमाग में था कि मैं सुसाइड करूँगा, मेरे दिमाग में था कि मैं मरूंगा, लेकिन प्रभु के दिमाग में था कि ये मेरा बच्चा है, मैं इसको बचाऊंगा। हालेलुया। आज आपके दिमाग में हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा हो कि प्रभु यीशु मसीह मेरी प्रार्थना को नहीं सुन रहा, मैं इतने टाइम से प्रार्थना कर रहा हूँ, कर रही हूँ, तो ये मेरे जीवन में क्या हो रहा है, मैं उन चीज़ों को क्यों नहीं देख पा रहा, मैं उन चीज़ों को क्यों नहीं पा पा रही हूँ जो मेरे को चाहिए। लेकिन प्रभु यीशु मसीह आपके लिए ऐसी प्लानिंग कर रहा है कि आप उसको उत-, उससे भी अधिक और दुगनी रीति से पाओगे। हालेलुया। और प्रभु आपके लिए प्लान कर रहा है, जैसे उसने मेरे लिए प्लान किया। उसने मेरे लिए प्लानिंग की कि कैसे मम्मी आएगी। वो जानते था कि मैं मम्मी के आंसुओं को देखकर ही पिघल सकता हूँ, तो वो मम्मी को ही लेकर आए। उसने वो प्लानिंग की क्योंकि कोई भी मेरे को नहीं लेके जा सकता इसे प्रार्थना सभा में। और जब मैं आया, जब प्रार्थना सभा में जैसे मैंने पैर रखा और जैसे मैं उस भवन में मैंने प्रवेश किया, मैं आपको बताना चाहता हूँ जो आप वचन में हमने पढ़ा, उनके दुहाई देने से पहले ही मैं उन्हें उत्तर दूंगा, उनकी प्रार्थना पूरी होने से पहले ही मैं उसे स्वीकार करूंगा। आमीन। मम्मी के दिल में एक प्रार्थना थी कि इसकी ये चोट दर्द ठीक हो जाए। 8 साल से नशा कर रहा था, 8 साल से शराब पी रहा था, और मम्मी प्रार्थना में लगी हुई थी 8 साल से। उसने हिम्मत नहीं हारी, उसने अपना विश्वास नहीं तोड़ा। वो बाबे और जादू टोनों वालों के पास नहीं चले गई, वो ऐसी गंदी जगहों पे नहीं चले गई जहां पर उसका विश्वास डगमगा जाए। उसने कहा अगर कोई चंगा कर सकता है तो उसको सिर्फ मेरा परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह नासरी ही कर सकता है। हालेलुया। और इस सबने भी अपने विश्वास को दृढ़ रखा और प्रार्थना करती रही। 8 साल तक मेरे लिए प्रार्थना करती रही। और वो वक्त आ गया जब प्रभु यीशु मसीह ने उसको, उसको महिमान्वित करना था। हालेलुया। और वो चर्च के अंदर जैसे मैंने प्रवेश किया और मैंने वहां पे पैर रखा, तो वहां पर एक वॉलेंटियर आया, कहता बैठ जाओ। मैंने कहा मैं बैठ नहीं सकता क्योंकि मेरे दर्द है, मेरे बहुत खतरनाक चोट में बड़ी मुश्किल से यहाँ पहुंचा। उसने कहा आपको बैठना होगा, नहीं तो पीछे जाना होगा। लाखों लोग मेरे चारों तरफ थे और उनको देखकर मैं घबराया हुआ था और उनको देखकर मेरे को डर लग रहा था कि इतने सारे लोगों की भीड़ में मैं कहाँ आ गया हूँ, और मैं कोस रहा था।
मैंने कहा ये लोग मेरे को कहाँ लेके आ गए हैं, पहले आगे बैठा था फिर पीछे कर दिया, अब मेरे को पीछे करना चाहते हैं। और एक पोल था, टेंट लगा हुआ था, पोल को पकड़ कर मैं खड़ा हुआ था। उसने कहा अगर आप नहीं बैठोगे आपको पीछे जाना होगा। वॉलंटियर चला गया अपने बड़े वॉलंटियर को लेने के लिए, अपने अपने ऑफिसर को लेने के लिए। तब मैं रोने लग गया और मेरे बगल में एक, एक बाबा जी थे जिन्होंने पगड़ी पहन रखी थी और वो मुझे कह रहे थे कि क्या हुआ। मैंने कहा कि मेरे चोट लगी है और ये मुझे बैठने के लिए कह रहे हैं और मैं पीछे नहीं जाना चाहता। उसने कहा प्रभु यीशु मसीह सब कुछ ठीक कर देगा। हालेलुया। उसके ये शब्द मैंने सुने और मैं मैंने सोचा कि ठीक है चलो, मैं जैसे ऐसे चौकड़ी मार के नहीं बैठ सकता, कम से कम मैं जैसे दोनों टांगों को ऐसे करके नीचे बैठने की कोशिश करता हूँ। मैंने पोल पकड़ा और मैं नीचे बैठा और मैं किसी भी तरीके से नहीं बैठ सकता था। मैंने उसको पकड़ा और ऐसे करके बैठना शुरू किया, मेरे दर्द नहीं हुई और धीरे धीरे करके मैं पूरा नीचे बैठ गया। अभी तक कोई प्रार्थना नहीं हुई है। प्रभु ने अपने वचन में कहा उनकी दुहाई देने से पहले ही मैं उनकी प्रार्थना को सुन लूंगा, मैं उन्हें स्वीकार करूंगा और मैं दिखाऊंगा कि मैं ही वो परमेश्वर हूं जो चमत्कार करने का सामर्थ्य और शक्ति रखता है। मैं ही वो ईश्वर हूं जो तुम्हें गवाहियां देने का सामर्थ्य और शक्ति रख सकता है। हालेलुया। और उसने वही किया। और जब मैं बैठा तो मेरे पेन नहीं हुआ, मैं फिर खड़ा हो गया। फिर मैंने देखा मेरे दर्द नहीं है और सूजन भी कम है। मैं फिर बैठा और फिर खड़ा हुआ। फिर मैंने अपने पैरों को क्रॉस किया और फिर बैठा और फिर खड़ा हुआ और देखा धीरे दो चार बार जब मैंने ऐसा किया तो जब, जब बाद में मैंने अपनी अपनी बेल्ट को वहां पे खोला और वहीं पे खड़े होकर देखा, क्योंकि मैं इतना एक्साइटेड हो गया था कि मेरे दर्द क्यों नहीं हो रही, मैं इतनी दर्द में यहाँ पे आया हूँ, अब मेरा दर्द क्यों नहीं हो रही। और मैंने अपनी जब अपनी जब पैंट को खोल के देखा वहां पर, तो देखा कि मेरी सारी सूजन, मेरा नीलापन, मेरा कालापन सब कुछ खत्म हो गया था। हालेलुया, हालेलुया। एकमात्र परमेश्वर जो हमारे लिए मारा गया, गाड़ा गया और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, जिसका नाम है प्रभु यीशु मसीह नासरी, उसका साक्ष्य मैं आपको देने के लिए आया हूं कि वही एकमात्र जिंदा खुदा है। हालेलुया। और वहां पर जैसे ही मैं चंगा हुआ और मैं बहुत खुशी से भर गया और तभी वहां पे आराधना शुरू हो गई, प्रार्थना शुरू हो गई और मैं भी लोगों को देखकर ताली बजाकर आराधना स्तुति करने लग गया। और मैं प्रभु से ये क्वेश्चन करने लग गया, पूछने लग गया, क्योंकि मैं समझ गया था यहाँ पर कोई तो शक्ति है। और जब मैं जब मैंने वहाँ पे प्रार्थना करना शुरू किया, मैंने कहा प्रभु मैंने अपने जीवन से सब कुछ गवा दिया है, ऐसा क्या हुआ मेरे साथ कि ये सब कुछ मेरे जीवन से चला गया। और प्रचारक आया, उसने भी वही प्रचार किया और जो मैं क्वेश्चन पूछ रहा था उसके आंसर मुझे प्रभु के वचनों के द्वारा मिल गए। प्रचारक ने कहा कि गंदे चरित्र के कारण तूने अपने जीवन से सब कुछ गवा दिया है। अगर तुझे कुछ चाहिए, अगर तुझे कुछ काम करना है तो अपने गंदे चरित्र के ऊपर काम कर ताकि वो चरित्र अच्छा हो जाए और तू ऊंचा उठाया जाए। हालेलुया।
उसने कहा कि ये बातों के कारण मैं उसके अनुग्रह से अलग हो गया हूँ। और धीरे धीरे मैं रोने लग गया और मैंने देखा कि पिक्चर के रूप में मेरे सामने मेरे सारे पाप चल रहे हैं और मैं प्रभु से पूछ रहा था कि प्रभु ये सब मेरे साथ क्यों हुआ। प्रभु ने कहा तूने ये भी किया, तूने ये किया, तूने ये किया, तूने ये किया, इस कारणों के कारण तू मेरे अनुग्रह से अलग हो गया। मेरे वचन, जहां पे भी वचन टूटेगा वहां पे मनुष्य को सर्वनाश देखना पड़ेगा। जिस जगह पर आपके द्वारा, हमारे द्वारा वचन टूटेगा वहां पर हमें उस दुख, उस दर्द, उस दंड को सहन करना पड़ेगा। और मेरे जीवन से वो वचन टूटा, इसलिए वचन में लिखा है कि पवित्र बनो क्योंकि तुम्हारा बनाने वाला पवित्र है। हालेलुया। पवित्र कैसे बन सकते हैं? हर आप पवित्रता के काम को ना बोलकर, हर आप पवित्रता की बातों को ना बोलकर आप पवित्र बन सकते हो। हालेलुया। जब आपको मौका मिले चुगली करने का, आप चुगली ना करो। जब आपको मिले अनादर करने, अनादर करने का, तब आप अनादर ना करो। जब आपको मिले गाली देने का मौका, तब आप गाली ना दो। जब आपको मौका मिले शराब पीने का, शराब ना पियो। जब आपको मौका मिले गंदे काम करने का और आप उस काम को ना बोलो, तब आप पवित्र बनोगे। और प्रभु कहता मैं जब पवित्र स्थानों में निवास करता हूँ, अगर ते मनुष्य का अगर शरीर पवित्र होगा तो मैं उसके शरीर में निवास करूंगा और वो मनुष्य जो भी करेगा उसमें वो सफल होगा। हालेलुया। और वही चीज मेरे जीवन में हो रही थी और मैं रोने लग गया। मैंने कहा पिता मुझे क्षमा कर दे, मुझे माफ कर दे। हाथों को उठाया प्रभु के सामने और माफी मांगी और रोया, छाती पीटी और घुटनों पे आ गया। मैंने प्रभु जी मुझे माफ कर दे। पता है आपको एक बात बताऊं, जब हम प्रभु से माफी मांगते हैं तो जब हम पश्चाताप करते हैं तो स्वर्ग में आनंद मनाया जाता है। हालेलुया। एक मनुष्य के लिए भी अगर आप में से एक मनुष्य भी आज पश्चाताप करने के लिए तैयार है तो आपके लिए स्वर्ग में जश्न मनाया जाएगा। स्वर्गदूत नाचेंगे, आपके लिए गाएंगे, क्योंकि वो जान गए कि एक भेड़ जो खो गई थी वो वापस आ गई है। हालेलुया। यही वचन में लिखा हुआ है। अगर आप चाहते स्वर्गदूत आपके लिए खुशियां मनाएं, अगर आप चाहते स्वर्ग में आप आपके कारण आनंद हो जाए, तो आज ही उस पश्चातापी हृदय के साथ प्रभु यीशु मसीह के सामने आओ और वो आपको क्षमा करने का सामर्थ्य और शक्ति रखता है। जैसे उसने मुझको किया, मैंने कहा पिता मुझे माफ कर दे। उसी वक्त मैंने प्रभु यीशु मसीह की आवाज को सुना। प्रभु ने कहा, जैसे उसने अपने वचन में कहा है, तेरे पाप जो खून की तरह, जो सिंदूर की तरह लाल थे, मेरे बेटे मैंने उन्हें साफ करके हिम के समान, बर्फ के समान सफेद कर दिया है। हालेलुया। क्योंकि परमेश्वर के पुत्र हमारे और सारे संसार के मुक्तिदाता प्रभु यीशु मसीह नासरी को ही अधिकार है कि वह पापों को क्षमा दे सके। इसलिए वह मारा गया, उसने अपने पवित्र शरीर से अपने पवित्र लहू को बहाया है।
उसका कारण यही है। और उसकी ये बातें सुनकर मैं और रोया और मैं उठ के गया नहीं। मैंने कहा, हे मेरे ईश्वर, मैं जानता हूं मेरे जैसे और भी यूथ और, और भी बहुत ऐसे लोग हैं जो इसी चरित्र में जी रहे हैं, इन्हीं नशों में जी रहे हैं, इन्हीं गंदी बातों में जी रहे हैं। हे मेरे ईश्वर, मुझे शक्ति और सामर्थ्य दे ताकि मैं तेरे नाम की गवाही, तेरे नाम का साक्ष्य और तेरे नाम का प्रचार दुनिया के कोने कोने में कर सकूं। हालेलुया। और प्रभु यीशु मसीह ने मेरे को छुआ और कहा कि मैं तेरे साथ होऊंगा, तू जाएगा और मेरा साक्ष्य बनेगा। वो आशीर्वाद लेकर मैं बाहर निकला। जब मैं बाहर आया, कभी जिंदगी में कभी भी मैं अपने स्कूल के टाइम से कभी भी सामने खड़े होकर किसी के सामने नहीं बोल सकता था। अगर चार लोग मेरे सामने खड़े, मैं वहां पे बात नहीं कर सकता था। वेदी पे, वो वेदी पर जाकर पाठ पढ़ने पे मेरे को डर लगता था और प्रार्थना करने में मेरे को डर लगता था। इवन कहते हमारे स्कूल में जो जो प्रेयर्स होती हैं, जो थॉट्स बोलने होते थे, वो भी बोलने के लिए मैं जब मेरी बारी होती थी मैं छुट्टी कर देता था। मैं कभी किसी के सामने नहीं बोला। लेकिन वचन में लिखा हुआ है, जब पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से आप भर जाओगे तो पवित्र आत्मा आपको अपने अधिकार में ले लेगा। फिर तू नहीं, वो बोलेगा जिसने तुझे बनाया और चुना है। हालेलुया। उस दिन वहां से मैं जब निकला और उसके बाद जब मेरे जीवन में जब मैं दोबारा से शराब पीने के, जो लोग मेरे सामने शराब पी रहे थे, मेरे फ्रेंड्स वगैरह, जब उसकी स्मेल मेरी नाक में पड़ी तो आपको पता है ऐसा नहीं हुआ कि मेरे को शराब पीने का मन किया। पता क्या हुआ? क्योंकि क्योंकि अशुद्ध चीज़ें जो ये सब चीज़ें मुझसे मांगती थी, वो सब चीज़ों से प्रभु ने मेरे को छुटकारा दे दिया था, आज़ाद कर दिया था। जब वो स्मेल मेरे नाक में घुसी तो मेरे को उल्टियाँ होनी शुरू हो गई और ऐसा लग रहा जैसे मेरे दोनों फेफड़े मेरे गले में, मेरे मुंह में आ गए। इतना बुरा हाल मेरा हो गया और मैं समझ गया कि अब कोई भी अशुद्ध चीज़ मेरे अंदर नहीं जा सकती। हालेलुया। वो दिन गया 19 नवंबर 2017, 19 नवंबर 2017 को प्रभु यीशु मसीह ने मुझको छुआ और आज 6 साल हो गए प्रभु यीशु मसीह के नाम का साक्ष्य, उसके नाम की महिमा करते हुए और उसके नाम का प्रचार करते हुए। हालेलुया। ये हुआ मेरे जीवन के साथ। इस तरह से प्रभु ने मेरे पूरे जीवन को बदल कर रख दिया। अगर वो मेरे जीवन के साथ ये सब कुछ कर सकता है तो आज आपका दिन है। आमीन। हालेलुया। जब वापिस आया, कभी घर में प्रार्थना नहीं करता था। मम्मी अपने दरवाजे बंद कर लेती थी और कहती थी वो शैतान आ जाएगा, दरवाजे बंद कर दो, कहीं हमारी भी प्रार्थना को भंग ना कर दे। लेकिन अब उल्टा हो गया। अब वो लोग सारे डिस्कस, सारे फैसले मुझसे पूछ कर करने लग गए। क्यों? जब प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन में आएगा तो वो आपको ऊंचा करेगा, वो आपको आदर दिलवाएगा, वो आपको सम्मान दिलवाएगा। यही उसका नेचर है। सब बोलो आमीन। हालेलुया।
और ये सब कुछ मेरे जीवन में होने लग गया। प्रार्थना करना शुरू किया, मिस्सा बलिदान में आना शुरू किया, सही वक्त पर सब बातों को मैंने जाना पहचाना और इतना इतना उत्साही हो गया कि नौ दिन में बाइबल को पढ़ दिया, पूरा पुराना नियम नौ दिन में पढ़ दिया। और जाना आज भी वो बाइबल पढ़ा हुआ एक एक शब्द मेरे दिमाग में है, मैं उस, उस, उस शब्दों को मैं अभी तक भूला नहीं हूँ। हालेलुया। जीवन बदल गया, फिर से मेरे को सब कुछ प्राप्त हुआ। जो जो जीवन से मेरे गाँव चला गया था, वो नौकरियां, वो गोल्डन बैच, सब कुछ मुझे, मेरी सेहत मेरे को वापस मिल गया। मैंने किसी से मांगा नहीं, उन्होंने खुद बुलाकर स्टेज पर आकर मुझे बाइज्जत वो सब कुछ वापस किया। मैंने किसी से मांगा नहीं। आपको पता है डॉक्टर ने मेरे को क्या कहा था? डॉक्टर ने मेरे को कहा था कि तेरे को दो साल रेस्ट करना पड़ेगा और फिर उसके बाद तेरा ऑपरेशन होगा और ऑपरेशन होने के बाद तो कभी खेल नहीं पाएगा, ठीक तो हो जाएगा। ये उस मनुष्य के शब्द थे। मैं आपको एक मैसेज और देना चाहता हूं, मनुष्य के बुरे शब्द मायने नहीं रखते, मायने ये रखता है कि हमारे प्रभु यीशु मसीह ने हमारे लिए क्या कहा है। लोगों ने कहा होगा तू श्रापित है, तू बीमार है, तू इसी बीमारी में मर जाएगा, इसी कर्जों में मर जाएगा, हमने तुझे छोड़ दिया, बिरादरी से अलग कर दिया। लेकिन प्रभु यीशु मसीह कहता है अब तू स्वर्ग की प्रजा है। हालेलुया। तुझे मनुष्य की बिरादरी और जात की जरूरत नहीं, अब तू मेरी जात है, अब तेरे अंदर मेरा खून है, अब तू स्वर्ग की प्रजा है। आमीन। ये बातें हम लोगों के साथ तब होती हैं जब प्रभु यीशु मसीह हमको छूता है। और इस तरह से जीवन पूरा बदला और सारी चीजें मुझे वापस मिली। और उस मनुष्य ने ये शब्द कहे थे कि क्या तो ठीक नहीं हो पाएगा। और पता आपको जैसे प्रभु यीशु मसीह ने ठीक किया और उसके बाद ठीक तीन चार महीने के बाद सिलेक्शन आया, सिलेक्शन दिया, कॉमनवेल्थ के लिए सिलेक्ट हुआ, स्टेट में सिलेक्ट हुआ, नेशनल में सिलेक्ट हुआ, कॉमनवेल्थ के लिए सिलेक्ट हुआ, कॉमनवेल्थ खेलने के लिए गया और खेल कर आया साउथ अफ्रीका डरबन में और आकर वापस आया उसी डॉक्टर के सामने छः महीने के अंदर सर्टिफिकेट लेकर आया और वो डॉक्टर हैरान और परेशान था कि ये कैसे हो गया। हालेलुया। तब मैंने जाना कि एकमात्र प्रभु है जो ये सामर्थ्य रखता है असंभव को संभव करने के लिए। आमीन। हालेलुया। लोग आपको कह रहे होंगे, किसी ने कहा होगा तू तो इसी बीमारी में मर जाएगा, इसी नशे में मर जाएगा, तेरा पति इसी नशों में मर जाएगा, इसी वासनाओं में मर जाएगा, इसी वासनाओं में अलग हो जाएगा, इन बातों में खत्म हो जाओगे। लेकिन प्रभु यीशु मसीह कहता है कि मेरे कोड़े खाने से तुम चंगे हो चुके हो, मैं तेरा परमेश्वर हूँ, तू मेरे पास आएगा और चमत्कार को देखेगा। क्या मैंने तुझे ये न कहा कि अगर तू विश्वास करे तो चमत्कार को देखेगा? हालेलुया।
उसका जीता जाता साक्ष्य मैं आपके सामने हूं। मेरी मम्मी ने विश्वास किया और मैं आपके सामने खड़ा होके अपने जीवन की गवाही दे रहा हूं। सब बोलो आमीन, हालेलुया। सुनो, अगर वो मेरे जीवन में कर सकता है, हालेलुया, अगर वो मेरे जीवन में कर सकता है तो आज आपका दिन है, आज आपकी बारी है। अगर वो मुझे सब कुछ लौटा सकता है अय्यूब नबी की तरह, तो वो आपको भी आपका खोया हुआ हर एक चीज आपको वापस कर देगा। आमीन। आपका पति हो, आपका पिता हो, आपका भाई हो, आपका आपकी बेटी हो, आपका बेटा हो, जो छूट गया, जो गायब हो गया, जो दूर हो गया, जो नष्ट हो गया, वो सब कुछ प्रभु यीशु मसीह आपको वापस करेगा। हालेलुया। क्योंकि उसके वचन में लिखा है लूकास उन्नीस दस में, जो खो गया था मानव पुत्र उसी को खोजने और बचाने आया है। अगर वचन नहीं ढूंढ सकता, अगर प्रभु यीशु मसीह नहीं ढूंढ सकता, तो कोई नहीं ढूंढ सकता। और प्रभु यीशु मसीह हमारी हित की योजनाएं जानता है। आमीन। हमें सिर्फ विश्वास करना है। हालेलुया। अगर वो मुझे छुड़ा सकता है तो आज आपका दिन है। आप भी उन्हीं निराशाओं के साथ, निवेदनों के साथ आए होंगे। आज प्रभु यीशु मसीह बाहें खोलकर आपके सामने खड़ा है और कहता है, मेरे बेटे, मेरी बेटी, तेरी कितनी भी उम्र क्यों ना हो गई हो, कितना भी वक्त क्यों ना बीत गया हो, कितनी भी घंघोर पाप तूने क्यों ना किए हो, तेरे पाप चाहे खून की तरह, सिंदूर की तरह लाल क्यों ना हो गए हो, अगर तू पश्चाताप के साथ आज मेरे सामने आएगा तो मैं तेरा परमेश्वर तुझे गले लगाकर तेरे सारे पापों से तुझे आजाद कर दूंगा, सारे बंधनों से तुझे आजाद कर दूंगा। जैसे उसने मेरे साथ किया वैसे वो आपके साथ भी करने का सामर्थ्य और शक्ति और तत्पर और तैयार खड़ा है। हालेलुया। जोर से बोलो हालेलुया। आज आपकी बारी है, आज आप आजाद होने वाले हो, आज आप छुटकारा पाने वाले हो, आज आप गवाहियां देने वाले हो, आज आप जाकर लोगों को बताओगे कि और लोगों को सुनाओगे कि प्रभु यीशु मसीह ने मेरे जीवन में क्या काम किया। आपको पता है, गवाही पाकर, अपनी गवाही को लेकर मैं शांत और चुपचाप नहीं बैठा। जैसे ही आपके जीवन में किसी ने गवाही दी है तो आपको शांत और चुपचाप नहीं बैठना, लोगों को कोने कोने में जाकर लोगों को बताना है कि प्रभु यीशु मसीह ने मेरे जीवन में क्या काम किया है। जितनी बार आप गवाहियां दोगे उतनी बार नई गवाहियों के लिए आपके द्वार, आपके डोर्स ओपन हो जाएंगे। हालेलुया। जितनी बार आप गवाही दोगे अपने जीवन की, अपने जीवन से कि प्रभु यीशु मसीह ने आपके जीवन में क्या काम किया, उतनी बार नए दरवाजे नई गवाहियों के लिए आपके लिए खुल जाएंगे। प्रभु ने कहा, डरपोकों की मुझे जरूरत नहीं। जो डरपोक होगा वो स्वर्ग राज्य में प्रवेश नहीं करेगा। जो खुलकर बोलेगा कि प्रभु यीशु मसीह ही मेरा ईश्वर, मेरा खुदा है, जो मेरे लिए अपनी गर्दन तक कटवाने के लिए तैयार होते हैं, वह उनसे प्रेम करता हूं। हालेलुया।
अपनी जात, अपनी बिरादरियों से डरने की जरूरत नहीं, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह से बढ़कर इस पृथ्वी में और कुछ नहीं। गवर्नमेंट जॉब मिली, छोड़ के आया। क्यों? क्योंकि मैं जान गया कि यीशु से बढ़कर कुछ नहीं। सारी नौकरियां मुझे वापस मिली, एक एक लाख की, सब छोड़ कर आया और कहा कि सिर्फ प्रभु यीशु मसीह की सेवा करूंगा अपनी पूरी जिंदगी, चाहे कुछ हो या ना हो। अभी तक छह साल हो गए, प्रभु यीशु मसीह ने कोई कमी मेरे जीवन में नहीं छोड़ी। सब बोलो आमीन, हालेलुया। सभी अपनी आंखों को बंद करो। सर्वशक्तिमान जिंदा खुदा प्रभु यीशु मसीह नासरी, हमारे और सारे संसार के मुक्तिदाता, मैं धन्यवाद देता हूँ इन सब लोगों के लिए और अपने लिए कि तूने हमें मौका दिया कि मैं अपने जीवन की गवाही इन सब लोगों के सामने पेश कर सकूं जो तूने मेरे जीवन में किया है। हे अब्बा, इन सबको मैं तेरे पवित्र लहू से कवर करता हूँ प्रभु जी। शैतान बैरी की सारी योजनाएं नष्ट हो जाएं इनके जीवन से। प्रभु जी, तेरा लहू इनकी रक्षा और सुरक्षा करे। जो गवाही, जो वचन इन्हें सुना है, इनके जीवन में, इनके परिवार में सौ गुना फल लेकर आए। जैसे आपने उस दिन मुझे चंगा किया, छुटकारा दिया, आज ये लोग भी खाली हाथ नहीं बल्कि गवाहियों से भरकर अपने घरों में जाएं और तेरे नाम को ऊंचा करें। सभी जोर से बोलो आमीन, हालेलुया।
आमीन, हालेलुया।